Patna, Bihar.
I like it very much.
Okay.
I have been seven times in India already. I like the spicy food on the boat.
नमस्कार, ek news 24 देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ श्वेता। Ganga Vilas cruise के 31 विदेशी पर्यटक पटना सिटी के गुरुद्वारे में मत्था टेकते नजर आए। साथ ही साथ वहां हुए लंगर का भी आनंद ले रहे थे। आपको बता दें कि 13 जनवरी को वाराणसी से देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस जहाज को हरी झंडी दे दी, जिसके बाद 17 तारीख यानी आज वो जहाज यानी विश्व का सबसे लंबा रिवर क्रूज Ganga Vilas पटना पहुंच चुका है। बता दें कि पटना पहुंचते ही पटना के सारे स्थलों पर भ्रमण किया जाएगा। आइए देते हैं आपको पूरी जानकारी। पटना सिटी Ganga Vilas cruise के सैलानी पहुंचे Patna Saheb तख्त श्री हरि मंदिर। Patna Saheb तख्त श्री हरि मंदिर में विदेशी सैलानियों का किया गया भव्य स्वागत। Ganga Vilas cruise से सैलानियों का जत्था पटना सिटी तख्त श्री गुरु मंदिर पहुंचा। वहां पहुंचते ही विदेशी सैलानियों का भव्य स्वागत किया गया। हरि मंदिर के प्रबंधन कमेटी ने उनका भव्य रूप से स्वागत किया। इस मौके पर विदेशी सैलानी तख्त श्री हरि मंदिर के दरबार साहब पहुंचे, वहां मत्था टेके और लंगर की व्यवस्था का भी आनंद लिया। बताते चले कि 31 विदेशी सैलानी को Ganga Vilas cruise इन दिनों गंगा नदी के भ्रमण पर है। इस जहाज को 13 जनवरी को बनारस के घाट से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हरी झंडी दिखाकर इन्हें रवाना किया था। इस जहाज में यात्रा करने वाले के लिए सारी सुविधाएं उपलब्ध हैं। इस दौरान मंगलवार को यानी कि आज पटना सिटी के गाय घाट पर सैलानियों का समूह पटना सिटी के विभिन्न धार्मिक स्थलों का दर्शन करना है। इसी कड़ी में आज 31 सैलानियों का समूह तख्त श्री हरि मंदिर के दर्शन किए। हरि मंदिर साहिब के प्रबंधन कमेटी के लोग ने बताया कि विदेशियों के लिए यहां विशेष रूप से सुरक्षा एवं भ्रमण की व्यवस्था की गई है। तख्त साहब से लेकर बाल लीला गुरुद्वारा तक विदेशी सैलानियों के लिए गुरु गोविंद साहिब के कार्यों को विस्तृत रूप से जानकारी दी गई है। इस मौके पर पटना के सांसद रामकृपाल यादव विदेशी सैलानियों का स्वागत भव्य रूप से किया। आइए सुनाते हैं किस तरीके से विदेशी पर्यटक ने अपना अनुभव साझा किया।
Like uh, India? Do you like Patna, Bihar?
I like it very much.
Okay.
I have been seven times in India already.
Okay. Which type of food do you like in India?
I have Indian food for breakfast, lunch, and dinner. I like the spicy food.
Right now, we you like spicy food.
Yes, I like spicy food.
Okay, you you don't like sweets and uh, some.
No, I do not eat sweets.
Okay, so where you stay right now? In in Patna, where you stay?
On the boat.
तो आपने सुना विदेशी पर्यटक को। बता दें कि इसमें कुल 31 विदेशी पर्यटक है, जिसमें से स्विट्जरलैंड और जर्मनी के टोटल 31 पर्यटक है। इधर सैलानियों के अभिनंदन का आयोजन भाजपा Patna Saheb और नमामि गंगे की ओर से तख्त साहिब परिसर में किया गया। इसमें पूर्व मंत्री नंदकिशोर यादव के साथ केंद्रीय मंत्री के भी शामिल होने की संभावना है।
बावन दिनों के सफर पर निकला जहाज करीब 3200 किलोमीटर की दूरी तय कर असम पहुंचेगा। इस जहाज में 36 सीटें हैं, 18 स्वीट्स हैं, इसमें जिनकी सुविधा भी है। हर तरह के व्यंजन समेत अन्य सुविधाओं का और आकर्षण फीचर उपलब्ध है। क्रूज को पास कराने के लिए पीपा पुल का खोलना पड़ा। पीपा पुल खोले जाने से घंटों परिचालन बाधित होने साथ लोगों को काफी परेशानी का भी सामना करना पड़ा। लोगों के आने जाने के लिए नाव की सवारी करनी पड़ी। क्रूज के गुजर जाने के बाद देर शाम तक पीपा पुल का जोड़ने का कार्य चलता रहा। आपको बता दें कि विश्व का सबसे लंबा रिवर क्रूज Ganga Vilas पटना पहुंच चुका है और इसी के साथ साथ आज महावीर मंदिर, तख्त साहिब, गोलघर समेत अन्य ऐतिहासिक और धार्मिक स्थलों का भी भ्रमण करेंगे विदेशी पर्यटक। ऐसे तमाम अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। अगर आपने हमें यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया तो आज ही करें। साथ ही साथ हमारे फेसबुक पेज को फॉलो और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।